हम बात कर देखे हैं रेनू का शुगरगी आज के दिन की बात करें तो एक परसेंट के आफसाइट के साथ फिलाल इस्टॉक जामको ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है हम देख सकते इस वक्त इस्टॉक 47.25 पैसे फर हमको ट्रेड होता तो 60 तक के target हमने discuss किये थे हम देख सकते इस से पहले stock ने जहां rejection phase किया था 54 का level exact उसी level पर stock ने rejection phase करके again बड़ी गिरावट दिखा रहा है और इस वक्त stock में हमको गिरावट लगाता सेलिंग प्रेशर देखने के लिए मिला है तो छोटे मोटे जंप पर थोड़ा सा aware रहना है किनके stock है गिरावट में तो यहां से और गिरावट दिखा सकता है इस वक्त stock अपने एक तगड़े और important support के पास आता हुआ हमको नजर आ रहा है हम देख सकते हैं stock ने पहले जब 44 का level यहां support लिया था 56 तक के target दिखाये थे आगेन जब गिरावट आई थी 44 के support से 51 तक के target दिखाये थे और आगेन जब यहां से rejection लेके गिरावट आई तो 44 के ही support से 54 तक के target दिखाये एक तगड़ा और important support है चोटा मोटा jump आता है और stock rejection लेकर गिरावट डिखाता है अपने लोग को breakdown कर जाता है तो हमको 44 तक की गिरावट देखने के लिए में सकती है और यह इसका तगड़ा support रहेगा चुक्किए अब stock अपने resistance zone के पास है हम देख सकते है 48 का level multiple time यहां rejection phase की है support भी ले लेता हमको नज़र आ रहा है तब immediate resistance का का काम करने वाला है 48 का level यहां तक का jump हमको देखने के लिए मिल सकता है यहां से rejection लेके इस लोग को breakdown करता है तो गिरावट डिखने के लिए मिल सकती अब यहां थोड़ा सा इंतिजार करना ही ठीक रहेगा stock को 50 के level को breakout करने देना है 50 का level इसका तगड़े resistance का का काम करने वाला है 50 का level अगर 50 का level stock bondsback को breakout देता है और sustain हो जाता है तो वो इसे condition में फिर reno का sugar में हमको लगातार बड़ी तेजी देखने के लिए मिल सकती है फिर stock अपने high को breakout भी करते हुए नजर आ सकता है लेकिन यहां थोड़ा इंतिजार करना है 50 के breakout कर sustain होने का अगर आप टिमेट अकॉपन करना जाते हो तो description में दीवही लिंक से कर सकते हो वीडियो जो education purpose के लिए कोई buy से लिया hold की सला नहीं है